आज की सबसे बड़ी खबर यह है कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्विटर ने आज एक घंटे के लिए भारत के कानून और IT मंत्री रविशंकर प्रसाद का ट्विटर अकाउंट ब्लॉक कर दिया और इसके लिए ट्विटर ने अमेरिका के कानूनों का हवाला दिया है। अब भारत सरकार और ट्विटर के बीच ये नाक की लड़ाई बन गई है, जिससे ट्विटर के अहंकार को काफी ठेस पहुंची है और वो अब लगातार ऐसे कदम उठा रहा है। हम आपको याद होगा शुरुआत से आपसे ये कहते आए हैं कि दुनिया भर की ये बड़ी बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनियां ईस्ट इंडिया कंपनी की तरह हैं, जो भारत में व्यापार करने के नाम पर यहां प्रवेश करती हैं और फिर धीरे धीरे भारत में अपना कानून चलाने लगती हैं। जब हमारे देश में अंग्रेज आए थे तब भी यही हुआ था। ट्विटर ने आज ये भी दिखाने की कोशिश की है कि वो यहां भारत के संविधान को नहीं बल्कि अपने संविधान को मानता है। ट्विटर ने रविशंकर प्रसाद को यह बताया कि उन्होंने अमेरिका के डिजिटल मिलेनियम कॉपीराइट एक्ट यानी DMCA का उल्लंघन किया है। यानी सोचिए, ट्विटर भारत के कानून मंत्री को यह बता रहा है कि उन्होंने, भारत के कानून मंत्री ने अमेरिका के कानूनों का उल्लंघन किया है और भारत के कानून मंत्री ने DMCA, ये जो एक एक्ट है अमेरिका के कानून का, उसका उल्लंघन किया है और इस कारण भारत के कानून मंत्री का अकाउंट ब्लॉक किया जा रहा है। ट्विटर ने रविशंकर प्रसाद को यह भी लिखा कि अगर बार बार उन्होंने अमेरिकी कानून का उल्लंघन किया तो उनका अकाउंट हमेशा के लिए सस्पेंड कर दिया जाएगा। सोचिए, कानून का यह पाठ ट्विटर भारत के ही कानून मंत्री को पढ़ा रहा है और अमेरिका के कॉपीराइट कानून का यहां भारत में हवाला दे रहा है, जैसे कि अमेरिका पूरी दुनिया का मालिक हो और अमेरिका के ही सारे कानून पूरी दुनिया में हर देश में चलते हों। रविशंकर प्रसाद ने ट्विटर की इस मनमानी की जानकारी देते हुए खुद लिखा है कि टीवी चैनल्स पर दिए उनके इंटरव्यू के क्लिप्स को शेयर करने से ट्विटर परेशान हो गया है। रविशंकर प्रसाद ने, आपको याद होगा, 16 जून को डीएनए में हमारे साथ एक इंटरव्यू किया था, जिसे आपने भी जरूर देखा होगा, और ट्विटर की मनमानी पर उनकी ये पहली प्रतिक्रिया थी किसी भी टीवी चैनल पर। और उस वक्त उन्होंने हमारे साथ इस इंटरव्यू में ट्विटर की मनमानी पर गहरी नाराजगी जताई थी। उन्होंने कहा था, ट्विटर ईस्ट इंडिया कंपनी की तरह व्यवहार कर रहा है। अकाउंट ब्लॉक होने की जानकारी देते हुए रविशंकर प्रसाद ने आज कहा कि ट्विटर भारत के नए कानून को इसलिए नहीं मान रहा क्योंकि उसका एजेंडा यहां चल नहीं पाएगा। उन्होंने यह भी लिखा कि ट्विटर ने उनके अकाउंट को जिस तरह ब्लॉक किया है वो भारत के IT कानून 2021 का उल्लंघन है, क्योंकि अकाउंट ब्लॉक करने से पहले उन्हें जानकारी नहीं दी गई। रविशंकर प्रसाद ने 16 जून को मेरे साथ जो बातचीत की थी, उसके बाद 19 जून को इसी इंटरव्यू का एक वीडियो क्लिप रविशंकर प्रसाद ने अपने ट्विटर हैंडल पर, अपने ट्विटर अकाउंट पर शेयर भी किया था। रविशंकर प्रसाद के मुताबिक उनके इंटरव्यू को बहुत पसंद किया गया और इसी बात से ट्विटर परेशान हो गया। आज आपको उसी इंटरव्यू का हम वो हिस्सा दिखाते हैं जो रविशंकर प्रसाद ने अपने ट्विटर हैंडल पर शेयर किया था।
भारत में आइए, खूब व्यापार करिए, पैसे कमाइए, नरेंद्र मोदी जी की आलोचना करिए, रविशंकर बाबू की करिए, सुधीर बाबू की करिए, खूब सवाल पूछिए, लेकिन भारत का कानून मानना पड़ेगा और भारत का संविधान मानना पड़ेगा। भारतीय IT company जाती है अमेरिका में तो वहां का कानून मानती है कि नहीं मानती है व्यापार करने? भारत की दवा कंपनी अमेरिका में जाती है तो भारत का कानून, अमेरिका का कानून मानती है कि नहीं मानती है? तो सुधीर बाबू, बहुत विनम्रता से आपके दर्शकों के लिए देश का IT मंत्री इतना ही कहना चाहेगा, नरेंद्र मोदी की अगुवाई का भारत अपनी डिजिटल संप्रभुता पर समझौता नहीं करेगा। ईस्ट इंडिया कंपनी का जमाना बहुत पहले चला गया। देखिए, मैंने ये भी कहा था कि आप अंतरिम व्यवस्था कर सकते हैं, तो पहले किसी वकील को बना दिया। हमने कहा आपका एम्प्लॉय होना चाहिए। आप कभी कहते हैं किसी को कॉन्ट्रैक्ट पर रख रहे हैं। कल शाम तक की स्थिति हुई थी कि कोई इनका कंप्लायंस ऑफिसर नहीं था, लेकिन आपने कहा बहुत मंशा की बात कही। तो सुधीर बाबू, ये ग्रीवांस ऑफिसर, ये नोडल ऑफिसर, ये कंप्लायंस ऑफिसर के लिए कोई यूपीएससी की आईएएस आईपीएस की परीक्षा करनी है क्या? प्रिलिमिनरी परीक्षा, इंटरव्यू? अरे आप दुनिया की एक कंपनी है, प्रॉफिट कमाते हैं, दुनिया को ज्ञान देते हैं। इनका मालूम है कोई दफ्तर नहीं है कायदे का। व्यापार करने के लिए, विज्ञापन कमाने के लिए खूब लोग हैं, लेकिन बाकी कोई सवाल पूछिए जिना हमें कोई अधिकार नहीं। अमेरिका, दिल्ली पुलिस जाके समन देने की कोशिश करेगी, जिना हम कुछ नहीं कर सकते, अमेरिका। ऐसे कैसे चलेगा भाई? तो कुछ लोग ट्विटर के बैठे हुए लोग हमें लोकतंत्र का ज्ञान ना दें। बहुत विनम्रता से मैं कहना चाहता हूं, बहुत विनम्रता से मैं कहना चाहता हूं, व्यापार करें, पैसे कमाएं, सवाल पूछें, सब कुछ करें, भारत का कानून और भारत का संविधान मानना पड़ेगा।
अब ट्विटर का कहना है कि रविशंकर प्रसाद ने कॉपीराइट कानून का उल्लंघन किया है, यानी ट्विटर पर किसी दूसरे चैनल का वीडियो क्लिप, वीडियो शेयर करने से पहले अनुमति नहीं ली। रविशंकर प्रसाद ने Zee News को दिए अपने इस इंटरव्यू का वीडियो 19 जून को ट्विटर पर शेयर किया था। लेकिन हम यहां यह स्पष्ट करना चाहते हैं कि जब हमें कोई परेशानी नहीं उनके द्वारा इस इंटरव्यू का वीडियो शेयर करने से, तो फिर ट्विटर को क्या परेशानी है? ना तो जी मीडिया की तरफ से, ना ही मेरी तरफ से रविशंकर प्रसाद के वीडियो क्लिप शेयर करने पर किसी भी तरह की कोई शिकायत दर्ज कराई गई है, ना ही आपत्ति जताई गई है। फिर ट्विटर को किस बात पर ऐतराज है? इसके अलावा हमसे बात करने के अलावा हमसे बात करने के बाद रविशंकर प्रसाद ने भारत के कुछ और न्यूज चैनल्स के साथ भी बातचीत की, उन्हें भी इंटरव्यूज दिए और उन्होंने अपने उन इंटरव्यूज के वीडियो भी अपने ट्विटर हैंडल पर शेयर किए हैं। ये सारे भारत के चैनल हैं और मुझे नहीं लगता कि भारत के किसी भी चैनल ने ravi Shankar प्रसाद द्वारा उनके वीडियो शेयर करने को लेकर कोई आपत्ति जताई होगी। फिर भी ट्विटर बीच में आया और ट्विटर का यह कहना है कि यह कॉपीराइट एक्ट का उल्लंघन है। रविशंकर प्रसाद ने भी आज अपना बयान जारी करते हुए कहा है कि पिछले कई वर्षों में किसी भी टेलीविजन चैनल या किसी एंकर ने सोशल मीडिया पर साझा किए गए उनके इंटरव्यू के वीडियो क्लिप्स को लेकर कॉपीराइट उल्लंघन की कभी कोई शिकायत नहीं की। ट्विटर के इस कदम से साफ है कि वो फ्री स्पीच का समर्थक नहीं है। अब हम आपको अमेरिका के उस कानून के बारे में बताते हैं जिसका जिक्र करके ट्विटर ने रविशंकर प्रसाद का अकाउंट ब्लॉक किया था। यहां पर आपके लिए समझने की बात यह है कि अब आप ये मत समझिए कि आपने भारत के कानूनों को पढ़ लिया और आप सुरक्षित हो गए और आप भारत के कानूनों का पालन कर रहे हैं इसलिए आप अच्छे नागरिक हो गए। अगर आप ट्विटर जैसे प्लेटफॉर्म पर हैं तो आपको भारत के ही कानूनों का पालन नहीं करना, आपको अमेरिका के कानूनों का भी पालन करना पड़ेगा। और हो सकता है कि आपने भारत के सारे कानूनों का पालन कर भी लिया हो और अमेरिका का कोई कानून आपसे छूट गया तो ट्विटर आपको ब्लॉक कर देगा। सीधा सा मतलब यह है कि अब भारत में आप ट्विटर जैसे प्लेटफॉर्म पर अगर हैं तो भारत का कानून नहीं, अमेरिका का कानून लागू होगा, चाहे आप नागरिक कहीं के भी हैं। इस कानून को जिसका जिक्र ट्विटर ने किया है, इस कानून को डिजिटल मिलेनियम कॉपीराइट एक्ट यानी DMCA कहते हैं। अक्टूबर 1998 में इस कानून को अमेरिका के तत्कालीन राष्ट्रपति बिल क्लिंटन ने लागू किया था और बिल क्लिंटन ने तब कहा था कि इस कानून को बनाने का मकसद किसी भी डिजिटल कंटेंट को चोरी होने से बचाना है। कंटेंट चोरी होने पर यह कानून आरोपी के खिलाफ कार्रवाई में मदद करता है। इसके तहत सभी तरह के डिजिटल प्रोडक्ट्स जैसे ऑडियो, वीडियो या टेक्स्ट कंटेंट इसके अंतर्गत आते हैं। अमेरिका में कोई भी व्यक्ति यदि बिना अनुमति लिए किसी का कंटेंट कॉपी करता है या अपने सोशल मीडिया पर शेयर करता है तो DMCA के तहत उस पर कार्रवाई होती है। लेकिन ट्विटर ने भारत के कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद पर अमेरिका के उसी कानून के तहत कार्रवाई करते हुए उनका अकाउंट ब्लॉक किया है। ट्विटर अंग्रेजों की ईस्ट इंडिया कंपनी की तरह व्यवहार कर रहा है और नई ईस्ट इंडिया कंपनी भारत के कानूनों को मानने से इनकार कर रही है। हमारे देश में आकर हमारे कानून को हटाकर ये अपना कानून चला रही है, हमारे संविधान को हटाकर अपने संविधान से चल रही है। ये नई ईस्ट इंडिया कंपनी हमारे शासन को ना कहकर अपना शासन चलाने की कोशिश कर रही है। जो काम वर्षों पहले इंग्लैंड की ईस्ट इंडिया कंपनी ने किया था, वही काम आज ट्विटर जैसे प्लेटफॉर्म्स कर रहे हैं। इसलिए हम आपको इससे सावधान करना चाहते हैं।
क्योंकि ये जितनी बड़ी बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनियां हैं ये धीरे धीरे पूरी दुनिया में प्रवेश कर रही हैं। हर देश में धीरे धीरे लोग इन पर आ रहे हैं। फ्री स्पीच के नाम पर ये सबसे पहले अपना प्रचार करती हैं और कहती हैं कि ये फ्री स्पीच की समर्थक हैं और अगर आप अपनी बात खुलकर कहना चाहते हैं तो इन प्लेटफॉर्म्स पर आइए, क्योंकि ये फ्री स्पीच को एनकरेज करते हैं। और धीरे धीरे ये हमारे देश की जो युवा पीढ़ी है उसे भी अपने कब्जे में ले रहे हैं और भारत जैसे देशों को ये एक बहुत बड़ा बाजार समझते हैं। और धीरे धीरे जैसे जैसे इनके प्लेटफॉर्म पर लोग बढ़ते जा रहे हैं, वैसे वैसे अब इन कंपनियों ने अलग अलग देशों की सोवरेनिटी, संप्रभुता को ही चुनौती देना शुरू कर दिया है। और अब ये लोग चाहते हैं कि इनकी अपने देश की तरह ये काम करें, ये इनकी अपनी सरकारें हों और जो बाउंड्रीज को, जो अलग अलग देशों की जो सीमाएं हैं उन्हें ये तोड़ते हुए किसी भी देश में प्रवेश कर सकें और इन पर किसी का कोई कानून लागू ना हो। इसलिए आपको सावधान रहने की ज़रूरत है। आप ज़रूर इस्तेमाल कीजिए इन प्लेटफॉर्म्स को अपनी बात कहने के लिए, लेकिन इनके गुलाम मत बनिए। और जो भी बात आपको स्वीकार ना हो, जैसे हम ये आज कहते हैं, हमें ये बात स्वीकार नहीं है कि भारत के कानून मंत्री पर अमेरिका के कानूनों का हवाला देकर कोई कार्रवाई हो।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.